नमस्कार प्रडाम आज के वीडियो का टोपी के दोस्तो हाँ मैंने जान लिया है सभी रोग कैसे होते हैं और कैसे इसे ठीक किया जा सकता है हाँ सचमुछ मैंने जान लिया है कि रोग होते कैसे हैं और वो ठीक कैसे होते हैं दोस्तों इंद्रियां जो है हमारी इस मार्ग पे चलने से पहले हमारी जो इंद्रियां है उनको बस में करना पड़ेगा वो ब्यक्ति इस मार्ग पे चल ही नहीं सकता जो इंद्रियों का गुलाम है यह आसान मार्ग नहीं है जो ग्यान मेंने ये प्राप्त किया है कि सरीर को स्वस्त कैसे रखा जा सकता है ये असान मार्ग नहीं है ये भोगियों का मार्ग नहीं है ये योगियों का मार्ग है ये आत्म संयम लोगों का मार्ग है वो जो आत्म संयम कर सकते हैं वो जो अपनी इंद्रीयों को वसने कर सकते हैं वो जो इंद्रीयों की स्वामी है वो नहीं कर सकते हैं जो इंद्रीयों के गुलाम है वो कभी इस मार्ग बे नहीं चल सकते हैं और यही एक मात्र मार्ग है यही एक मात्र तरीका है जिसे से हम अपने सरीर से समस्त रोगों को निकाल भी सकते हैं और जीवन भर स्वस्त रह भी सकते हैं यही एक मात्र मार्ग है और ये मार्ग मैंने कुछ अपने अनभवों से सीखा है और कुछ मैंने अपने रिशी मुनियों से सीखा है कुछ मैंने अपने अनभूव से सिखा, कुछ रिशी मुनियों से मैंने सिखा, इन दोनों के सन्योक से ये ज्ञान प्राप्त हुआ है, और इसका पूर स्रे मैं भगवान को देता हूँ, क्योंकि उनके किर्पा के बिना ये ज्ञान मिल ही नहीं सकता, आज जो ज्ञान मैं प् एक उद्हारण के माध्यां से मैं आपको समझाओंगा, कि कैसे समस्त रोग जो है उत्पन होते हैं, और कैसे समस्त रोगों का निदान हम कर सकते हैं, और कैसे एक ब्यक्ति जो इंद्रियों का कुलाम है वो नहीं कर सकता है, और कैसे एक ब्यक्ति बड़े आसानी से इसे कर सकता है, जो इंद्रियों का स्वामी है, मैं ये कहता हूँ कि अगर आप अपने सरीर को खाली रख सकें, खाली मतलब नो वाटर, नो फूड, कोई बीमारी आपके सरीर में टिक नहीं सकती, लेकिन बात असली यहां पर ये है, कि ये कर कौन पाएगा, मैंने पहले ही बोल दिया था, वही कर पाएगा जो इंद्रियों का स्वामी है, वो कभी नहीं कर पाएगा जो इंद्रियों का गुलाम है, क्योंकि मन उसे करने ही नहीं देगा मन भी एक इंद्री है यह जीवा उसे करने ही नहीं देगी यह जीवा भोजन मांगेगी स्वाद मांगेगी और आप सरीर को खाली रखेंगे कैसे लेकिन वो बैक्ति जिसने इंद्रीयों को जीत लिया है वो कर जाएगा एक उदारण से समझते हैं एक ब्यक्ति को एसीडीटी होती है देखिए गैस एसीडीडी और कॉंस्टीपे से नब्बे परतिसत बीमारियों की जड़ है इसे अगर ठीक कर दे तो हम संसार से नब्बे परतिसत बीमारियां गायब कर सकते हैं पूरे संसार से नब्बे परतिसत बीमारियां गायब कर सकते हैं गैस एसीडीटी का जो मेरा अनुभव है मूल कारण है कब्ज और गैस एसीडिटी में होगा क्या आप देखिए अब यहां पे मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे एक इंद्रियों को जीतने वाला व्यक्ति एसीडिटी को जीत लेगा और कैसे एक इंद्रियों का गुलाम एसीडिटी को नहीं जीत पाएगा अगर हम सरीर को पूरे खाली रखें और कुछ भी ना डालें तो गैस एसीडिटी कोंश्टिपेसल तीनों एक साथ साफ हो जाएगा और उसके पीछे जितनी भी बिमारियां वो सारी की सारी साफ हो जाएगे अगर आप सरीर को खाली रखना सीख जाओ इसका भी एक तरीका है इसका भी एक सिस्टम है एक सिस्टम से करना पड़ेगा आपको केवल आत्म संयम से बात नहीं बनेगी इस ग्यान को भी आपको होना चाहिए कि सरीर को खाली रखना कैसे है इसका एक प्रॉपर तरीका है नीचे से निकालते जाओ उपर से डालना बंद कर दो निकलेगा कैसे एनीमा से निकलेगा एनीमा करेंगे तो कॉलन साफ हो जाएगा कुछ वक्त तक ग्रीन जूसेज भी लो ताकि जो आपकी इंटेस्टाइन है वो साफ हो सके ग्रीन जूसेज के बंद कर दो कुछ मत डालो अनीमा करते रो पुछ मत डालो अनीमा करते रो आपके सरीर में गंधगी 0 हो जाएगी और ध्यान रखना वो गंधगी ही बिमारी है जो आपके सरीर में जमी हुई गंदगी है वही बिमारी है वही तो जमता है आपके नाणियों में जमता है आपके कॉलन में जमता है दो ही जगे तो गंदगी जमती है और कहां जमेगी आपके कॉलन में जम जाएगी आपके नाणियों में जम जाएगी और इस चीज को अगर आप कर गए तो दोनों ही चीजें साफ हो जाएंगी दोनों ही साफ हो जाएगे कॉलन भी साफ हो जाएगा नाणियां भी साफ हो जाएगे दोनों ही साफ हो जाएगा और सब बिमारियां इससे ही जुड़ी है चाहे जिस बिमारी का नाम ले लीजिए सुगर ले लीजिए, थाराड ले लीजिए हर्ट से जुड़ी जितनी भी समस्या हैं उसको ले लिजिए, किटनी से जुड़ी समस्या हैं, वो ले लिजिए, सब इससे ही जुड़ी हुई है, अलग नहीं है, मौडरन साइंस में, अलोपेथी सब को अलग-अलग करके दिखता है, और यही कारण है, कि पूर्ण रूप से कोई ब्यक्ति जीवन भर निरोगी रही नहीं पाता है, वो एक बिमारी के इलाज के लिए जाता है, तो दूसरी बिमारी लेके आता है, क्योंकि वो सिम्टम्स पे काम करते हैं, उसके पीछे जो कारण है, वहाँ पे जाही नहीं पाते, लेकिन समस्या यहाँ पे यह है, कि सरीर को खाली आप रख ही नहीं पाएंगे, यह जीव भोजन मागेगा, और वो ब्यक्ति जिसने इंद्रियों को जीत लिया, वो बड़े आसानी से इस इंद्री पे कंट्रोल कर लेगा, मन आपका करने नहीं देगा, मन सो तरह के आपके सलाह देगा, यह ना हो जाए, वो ना हो जाए, इसलिए मन पे भी काबो करना पड़ेगा, अब आखिर में एक बहुत ही महतोपोर्ण चीज, यह सब कर भी लेते हैं, इसके बावजूद, अगर आपके मन में उसके प्रति आविश्वास है, तो भी चीजे ठीक नहीं होंगे, ध्यान रहे, मन सरीर का सुच्म रूप है, और जो मन में लेके बैठोगे, वही सरीर में आ जाएगा, प्रैक्टिकली करके देख लीजिए, इसको मैं एक उधान के माध्यम से आपको समझाना चाहूँगा, आपको कहीं दर्ध हो रहा है, अपना मन वहां से उठा के कहीं और लगा दीजिए, वो दर्ध गायव हो जाएगा, प्रैक्टिकली करके देख लीजिए, पूरा दिन शरीर में कहीं दर्द हो रहा होता है लेकिन रात में गायब हो जाता है दर्द कारण आपका मन रात में सांथ हो जाता है क्योंकि आप नीद में चले जाते हैं तो इसी तरह से मन में उस चीज के प्रति पूर्ण विस्वास भी होना चाहिए जो मन में लाएंगे वही सरीर में आ जाएगा इसलिए उस चीज के प्रती जो चीज आप कर रहे हैं उसके प्रती आपके मन में नकारात्मक विचार नहीं होना चाहिए डाउट नहीं होना चाहिए कि इससे ठीक होंगे या नहीं होंगे यदि डाउट रहा तो नहीं होंगे ठीक क्योंकि मैंने पहले ही बोल दिया जो मन में है वही सरीर में आएगा आपके मन में तो डाउट है आपके मन में ये है कि नहीं ठीक होगा और मैंने पहले ही बोल दिया कि मन सरीर कही सूच मरूप है जो मन में है वही सरीर में है इसलिए उसे मन से भी निकालना पड़ेगा तो ये दो चीजे दो मूल बाते आज है कि वीडियो में हमने समझा है कि सरीर को खाले रखे समस्त बीमारियों को ठीक किया जा सकता है सरीर को ठीक रख कौन पाएगा जिसने इंद्रियों को जीत लिया है अगर इंद्रियों समझ नहीं आ रही तो मैं एक्स्प्लेन कर देता हूं आख कान नाक जीवा और दो नीचे इंद्रियों है हाथ पैर ठीक है सब्दों से जो बोलते हैं हम जीवा से खाते हैं जो ठीक है यह दो इंद्रियों तथा मन यह है इंद्रियां इंद्रियां सब्द कई बार आये इसलिए मैंने एक्स्प्लेन कर दिया आपको अगर जिसे इंद्रियों का अर्थ नहीं समझ नहीं आ रहा तो और हमने कॉँसी बात सीखी मन मन में अब मन में संस्य नहीं होना चाहिए जो आप कर रहे है उसके प्रतीपूल सौत होना चाहिए क्योंकि मैंने बोल दिया है जो मन में है वो सरीर में है जब मन ही आपका नहीं मान रहा है कि सरीर ठीक हो जाएगा तो कैसे ठीक होगा क्योंकि मन ही तो सरीर का सूच मरूप है जो मन में है वो सरीर में है चलिए दोस्तो आज का सिसन इसे यहीं पर समाप्त करते हैं धन्य